प्रश्चान अब दो चार को नापने का डिल करके फिर आ जाएगा जाओ जाओ देखना शेटी तुम लोगों का भी गेम बजा देगा क्या हुआ अरे डर लगड़ा है क्या? है रर लगड़ा है ही तो क्या मतलव है ज़का? हाँ भई हाँ चारों छूट गए है हाँ मामू एक डील है तुम मेरे साथ आओ अगरवाल का डील तो नहीं अरे तुम चलो तो सही मामू बताता हूँ आओ बाबू हाँ शट्टी जी मैं गांधी नेगर की तरफ जा रहा हूँ एक फोटो है तुम मुझे दे तो किस लिए शट्टी जी सुना है प्रेम नई फिल्म बना रहा है यह देखिए शट्टी जी कैसा है क्लोज अब है वाँ फस्ट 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 यह लिजिए अच्छा उसका टाइटल क्या रखा है उसने टाइटल रखा है गुंडों की धरती इन में से कोई भी मौत से नहीं डरता है इधर कुछ नहीं होगा मामू दिमाग खराब मत करो चलो यह तुम लोग जा रहे है ठीक चलो चेहरे पर अभी तक मूच नहीं आई है और सौधा पाटा रहे हो क्यों वे चिलर कर रहे हो हम जैसे चिलर ही तुम लोगे काम आते हैं तुम लोगे इशारे पर किसीको भी टपका डालते हैms देखा मामू, अभी से इन लोगों का डेरिंग, वो भी शट्टी के सामने है, बले ही जेब में पैसे ना हो, लेकिन फिर्ड में रहना पड़ता है भाई, शाबाश, वो सब छोड़ो भाई, मुद्दे की बात करो, इस लड़के को टपकाना है, ठीक है, बतले में क्या दो गए, इम्मत कैसे होई तेरी भाई से पैसे की बात कर रहेगी, ओका, ओका देखे तुना अपनी, बंद कर रहे, बंद कर, अपना ढकन बंद कर, आप ही बताओ भाई, कितना दो गए, दस पंद्रफंटर एक साथ आ जाए ना, तो उन्हें अकेले ही मैं धूल चटा देता हूँ, छोटे मोटे काम करने वाले ये चिलर, मेरे सामने खड़े होकर देखो ना मामू किस तरह रेट की बात कर रहे हैं, हाँ, नहीं भाई, आप दूसरों के मेटर में टांग अड़ा रहे हैं, धड़ पे सर नहीं रहेगा, नेरी सारे हिंबत कर रहे हैं, तू शांत है, तू शांत रहे, जाने दो भाई, वो वैसे भी शौट टेमपर है, आप बस काम बताईए, बाबु नाम है उसका, MLS सोम को तो तुम लोग जानते ही हो, उसका जोटा भाई है, क्यों किस यह सवाल मुझसे मत करना, बस इसको टपकाना है, तुम्हें जो भी प्रोटेक्शन चाहिए, वो तुम सब को मैं दूँगा, लेकिन याद रहे, कहीं भी मेरा नाम नहीं आना चाहिए, इस दिन से आपको क्या फाइदा है, यह हमें नहीं पता, और हम जानना भी नहीं चाह हो गया क्या, तेरे करान डील हाथ से निकल जाती, फील्ड में काम करना है, तो शौट टेमपर नहीं होना चाहिए, एक बार फील्ड में नाम हो गया ना, तो यह सब अपने ही कदमों में आके गिरेंगे, बिढ़ो, फील्ड में नाम कमाने के लिए मूच होना जरूरी है न, इसलिए तो भी लगा ले, ठीक है, अच्छी तरह देख ले इसे, इसका ही गेम बजाना है, इसकी मौत के बाद, नेक्स्ट शेटी का नंबर, फील्ड में सबी लोग मुझे और बाबू को भाई ही समझते हैं, क्योंकि हम सालों से एक साथ हैं, हर बात में साथ देता है, नाम आगे बढ़ाना है, नाम, तो लड़का नंदा कौन है, जो तेरे उपर भड़क गया, मामू, नंदा थोड़ा अडियल खोपड़ी का है, आप देखना ये काम भी वही करेगा, तो फिर उसका अकेले का बेल करवा देते, उस अडियल के पास दिमाग नहीं है, दिमाग कमीने की आउलाद लगता है, अकेला नहीं मिलेगा, गुरू, चल अभी खुच आते हैं क्या, सबर रख ठकले, अब वो बचके कहा जाएगा, एक ही बार में गेम बजा देंगे उसका, उसके लिए एक सेकंड काफी है यार, यह सही वक्त है, यार, मैनु, बहुत सीरिस केस है मैडम, हॉस्पिटल किस तरफ है, इस तरफ, बाई, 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 आमारे बाबो को किसने मार डाला, किसने मारा, कहा पर मारा, और कौन था वो, हाँ, बाई, सब अलट हो जाओ, वो कौन है, उसे जल्द से जल ढूड निकालो, यह रवी का ही काम है, जाओ उसे उठा लो, जाओ, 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 सर, कल तक तो खून खराबा गली सड़क पार्क में होता था, आज कॉलेज तक पहुच चुका है, इससे स्टूडेंट सब कितना सेफ रहेंगे, हाइफाय लोगों का यह हाल है सर, तो फिर आम लोगों का क्या हाल होगा सर, इतना सब कुछ हो रहा है, फिर भी पुलिस तो ही उसको हमेशा रोकता था, बाबू, अवरा गर्दी मत करो, सब को छोड़ का राजनीती में आ जाओ, नहीं मानी बात मेरी, राजनीती में नहीं आना है यही कहता था, क्योंकि सारे गाओंवाले कहेंगे कि पूरा खांदान राजनीती में ही लुबा हुआ है, इसलिए तुम करने वाला, वल्लारी में दो धर्मों के बीच, वह सामप्रदाइक दंगों को बिना किसी पॉलिटिकल प्रेशर के आगे जुके खत्म करने वाला, इसलिए नैक, इस केस में अब तक तुम्हें कोई क्लो मिल पाया है, नो सर, मैंने पकड़े गया सारे राओडिस के इंट्रोकेशन किया है, मगर जिस पे पुलिस के शक जा रहा है, वो है आरेस रवी और कच्रापटी गैंग के चार लोग, कोली मुर्गन के केस में आरेस र शेटी, यह केस बहुत ही सेंसेशनल है, एक अर्जिंट फोन आ गया था, शेटी, कौन है वो चार लड़के जिनका तुमने बेल करवाया था, अभी जो आया थे उन्होंने बताया क्या, हाँ भाई, मैं नहीं बेल करवाई, आप जानते हो क्यों, वो आरेस रवी मुंबई में बैट कर इन चार लड़कों को अपने कबजे में लेकर हमारे खिलाफ साजिश रच रहा था, मुझे मरवाने के लिए फिल्डिंग लगाई थी भाई, किस्मत से मैं बच गया, और वो कॉन्ट्रेक्टर किष्णपा, हाँ भाई, अगले छे महिने के अंदर, वो आरेस रवी मुंबई से बैंगलोर आ जाता, फिर इन चार लड़कों से मिलकर डील करता, और डील होते ही समझो, खेल खत्म था भाई, मेरे लिए पूरा प्लान बना लिये थे भाई, मुझसे एक छोटी सी भूल सिर्फ ये हो गई थ भाई, कि मैंने उन चार लड़कों को लाने के लिए गलती से अपने 90 को भेजा था, पता नहीं ये जाकर उन लोगों के सामने क्या-क्या बग दिया, पता नहीं वो लोग क्या समझ बैठे, वो लोग डर कर इसकी अच्छी खासी पिटाई भी कर दिये, और हमारी गाड़ी लेकर फरार हो गया, भाई, वे एसी पी भी अभी तेक उन चार लड़कों का पता नहीं लगा पाया, उसने आल्तु फाल्तु मवालियों का नाम आपको बताया होगा, अरे हमारे जान से जादा प्यारा बाबू के साथ ऐसा होगा, किसने सोचा था भाई, अब देकार के काम छोड़के किसी सेफ जगह पर जाके डिसेंटल हो जाओ, शहर में पोलीस वालों का राउंड अप शुरू हो चुका है, क्या बात है बीडू, पोलीस वालों का राउंड अप शुरू हो गया, यार, पोलीस वाले, इतनी जल्दी, नाइंटी कह रहा था कि किसी सेफ जगह प वो सुम भाई के तरह आपके भी हाथ पर धिले पड़ गए क्या भाई ने Lella बैंड इट बानडे की लीकिक का तो मैंने बाण लिया उससे हाथ में लटकाने की लिका तो लटका लिया आकर खड़े होने की का तो चूप-चाप सर जुका और खड़ा हो गया मैं बताओ क्यों भाई जो भी काम करते हैं ना फका प्लान बना कर दो कर दो कर दो कि अई एए जो एए है थे लगता है यह लोग हमें किसी हालाथ में नहीं छोड़ेंगे कि आयार हम लोग गुंडे होकर भी पुलीस वालों से डर रहे हैं तू बस इशारा कर देता तो में अकेला ही सब को तोड़ देता अरे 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 यह तो अपना मनू है हां यार मनू है मनु, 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 कैसा है, अरे वो अपना ही दोस्ता यार, तूने उसे क्यों मर दिया, अरे देखना यार, ये मनु तो हमें पहचान ही नहीं रहा है, अपनी जन देने वाली मा को ही ये नहीं पहचान पा रहा है, तो फिर, ये तुम लोगों को कैसे पहचानेगा इसे क्या हुआ माजी? ये बिल्कुल ठीक था रोजाना काम पर जाता था अपने बेहन की शादी भी करवाई ऐसा लगता है ये सारी बाते उपर वाले को पसंद नहीं आई इसलिए आज इसका ये हाल है यार अब दिगरी तो पूरी हो गई है आगे क्या नौक्री जब तक हमें मंजिल ना मिल जाए तो एक दिन मेंटल हो जाए। क्या सोच रहे हो बच्चो तुम लोग खाना खाओ बाजी, मनु खाना नहीं खाएगा क्या उसकी भूग तो मर ही चुकी है मुँमे निवाला दो तो खा लेता है बर्ना नहीं ए, शुरुती की शादी है यार हाँ यार, इतनी जल्दी शे, चुप करो तुम लोग, वह अच्छी लड़की है जहाँ भी रहे, खुश रहे अरे, कौन शृती यार यार, यार, यह कौन सी शृती है कौन सी शृती यार कौन शृती मनु कोई भी शृती हो यार, हमें उस से क्या बड़ी जोर की भूग लगिये चल स्वामी मैं बात पूछ रही हूं तुम बुरा मत मानना ने पूछे ना यह दोनों कौन है बिटा यह नंद कुमार और यह योगेश कुमार अरे यार यह दोनों हमारी कॉलेज के पास ही बहुत बड़ा बिजनस चलाते थे माजी जब से बंगलोर की मेटर गेज ट्रेन बंद ह वही तब से विडू आज कोई और नहीं कहाना अरे अपनी आइटाम भागने के लिए यार वाई सच बता यह बात तुम ने उस लड़की से कही या उस लड़की नहीं तुम से कही मैं क्यों कहूंगा उस ही न मुझसे गई उसके ना करने के बाद भी तुसका पीछा नहीं तो तुझे भागने के लिए ही तो कहेगी अरे मुझे ऐसा कुछ नहीं करना अब तुभी बता मनू क्या करूं मतलब इंदजाम करना है न हो जाएगा ए रंदा तु एक काम कर सीधा मंदिर चला जा मंगल सूतर फ्री बरातियों की जरूगत नहीं वहाँ जो भी होगे बरा अरे तेरे हाथ में सोने के रिंग है ना यार मेरी माने मुझे बहुत प्यार से दिये हां जो चीज प्यार से मिली हो उसे प्यार में खर्च करनी चाहिए वो तू हमेशा कहा करता था ना वो विवेकानंद जी ने ऐसा कुछ भी नहीं का है बड़ा आया है चलो माना उन्हों बाप का नाम क्या है मेरी बात समझ में नहीं आ रही है क्या या फिर तेरे कानों में प्रॉब्लम है अरे बोल ना बता बेटा बता दो कि तुम हेट कॉंस्टेबल महेश की बेटी हो ये क्या महेश ये तुम्हारी बेटी है ची हां सर मेरी बच्ची बहुत ही शरीफ है सर र तुरि बेटी अभी 17 साल की भी नहीं हुए सर उसे क्या पता कि सही क्या गलत क्या है सर माइनर किड्नैपिंग का केस बना कर गुंडों के लिश्ट में डाल दीजीन है कैसी बात कर रहे हैं साब हमें कानूल नहीं पता है क्या सर यह अपनी लड़की की 17 साल की उमर में शादी क के लिए चले गई थे और क्या है यह भी हमारे साथ था सर है महेश लिख दो चार शिट्टेयर करो और दो चार मजबूत केस ठोकर इन सबको गुंडों की लिस्ट में डाल दो ठेका सर तुम अपनी बच्ची को संभाल के घर ले जाओ इन कमीनों को सही क्या है गलत क्या है य हम उनके साथ कॉम्प्रमाइस कर लेंगे आप इने छोड़ दो लड़की ने खुद कंप्लेंट लिखवा यह और चार्शिट भी तयार हो गई है अब इने चुड़ा ना है तो कोट में जाकर इनकी बेल करवा हो नई सर जूटा सर वो तो चुपचा बैठी थी उसने तो चाप नहीं रह सकते हैं वो जो अंगुठी तुने दिया था ना मारवाड़ी के हां गये उसे गिरवी रखकर दो दो पैक लगा लिये अभे तेरी कितनी काली जुबान है यार तुने पहले बोल दिया था कि गड़बर हो सकती है ठीक है किसी तरह तुमारी बेल करवाता हू इच्छा टैल में सब तक्लेव कर रहे हो से जर्ट ना जल्दी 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 ऑगो भई टैल्कर रहा है चल्दी करो करो ठीक है खाली करो छलो दिखलो एगुरु क्या हूँ इच्छा थेरी माँ बेटा ये तो भगवान की मर्जी है तुम अपने आपको संभालो बेटा साफ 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 इसे आज की दिन छोड़ दो साफ जिसकी मा का तेहांत हो गया है साफ गाली से मैं खुद पुली स्टेशन लेकर आऊंगा साफ बच्चों को पैदा करके साफ पे छोड़ देना कोई बात दूरी है क्या बच्चों का अच्छी तहजीव और तमीज सिखाई होती ना तो आज ये नावात नहीं आती इस इलाके में अब अगर किसी का खुन होगा तो सबसे पहले इसी का नाम आएगा अब ये लिस्ट में इस शेटी उस पर कोई हाठ डालने की हिम्मत नहीं करता उसकी तीजोरी की चाभी है बिल्दिंग कॉंट्रक्टर कृष्णा उससे यगर हम दुलका दें तो समझ दो फिल्ड में हमारा ही तब दबाहोगा मैं इसे दिमा के हस्पिटल भी ले गई दो महीने वहाँ पर भी था डॉक्टरों ने कोशिश की फिर भी कुछ नहीं हुआ इसकी हालत मुझसे देख ही नहीं गई इसलिए इसे मैं यहां घर पर ले आई इसका किसे अच्छे अस्पताल में इलाज करवाओ तो मेरी हालत इस लेकिन वहां जाने के लिए भी पैसे नहीं है आप पैसो के बार में फिक्र मत कीजिए माजी अगले हफते ही हम लोग उसे वहां ले जाएंगे अब मनु की सारे जिम्मदारी हमारी होगी माजी अब ऐसा लगता है कि यही जगह हमारे लिए सबसे से रहेगी यह केस ठंडा ह अब लगता है लेकिन मेरे सामने नहीं कर सकता है लड़के बिगड़ते हैं दो ही कारण से पहला गलत आदतों को अपना कर दूसरा प्यार में पढ़कर देख प्यार के जाल में फसकर मैं नहीं भीगड़ा मनु लेकिन तु ऐसा कैसे हो गया है अब अरे बाई मैं तुस्ते पूछ रहा हूं है हांस क्यों रहा है और इससे लिए क्यों खूंब रहा है कि यह ले अरे बाफरे यह तु अपना रख भाई यह सब कब कैसे हुआ उपर वाला वे किसका किस से कनेक्शन जोड़ देता है भाई जैसे तेरा इस खिलोंने से जुड़ गया है साब की तरह फुफ कंद लगा वर फृ इह अरे मर गया बहुत दुख राएं अरे यार अल्हार सच में यह इनसान है क्या नहीं है यार और्व इटो हस तुर है बीड़ो हां कुछ करना यार क्या मैं तेना कुछ करम हार तो एक काम करो आ यह खिरोना लेकर सर उदर घुमा के आराम से खेलते रहें दर्द भी दूर हो जाएगा जाएगी ऐसा क्या जादियों यार इसमें इसमें कोई दर्द वर्त की गोली तो नहीं रखी है मज़ा आया टकले इसने फोन किया है अरे यार मैं बोल रहा हूं पैचाना भी क्या है क्या है बोला अरे बड़ी जोरों की भूग लगी है चलकर कुछ खाते है ना है हलो चारली टकले अरे यार मनू तू अराम से यहां बैट बहुत थग्या होगा मैं भी आता हूं कि अब अब इबड़ू उधर देख अब सवन में आया वास इसके पीछे तो प्यार वियार का चक्कर है यह लड़की और वह गोडिया कॉलेज में तो इसने कभी किसी लड़की को नजर उठाकर नहीं देखा आखिर यह चक्कर गया है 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 उधर देखो एक और लाव स्टोरी उसमें जुड़ रही है यह भाई लोग उन लोगों से पूछेंगे ना तो पता चलेगा मनु की यह हालत कैसे हुई ओके आज़ा अज़ा जली अरे वो लोगों उतने इकल जैंगे तुल्ड चाहर अज़ा शांव चलो पर आएज़ा ज्टींगों है आटो आटो अटो आटो जांदिवां आओ अच्छेश्या कि यार काय वोगे ज़ला दाय चला बागे ले ले बेल गाड़ी चला अटो गुमा है कौन हो तुम हां सर यह भी उन लोगों के साथ था इसे जीब में बैठाओ है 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 यह सब कैसे हुआ सर वो जो लड़का था उसी ने सब किया सर चलो अट चल यह जड़स दो चलो यह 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 चैका लाण का यह लोगा यह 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 अँग आडली को आड्ड्स कालों कि वह श्यग्ड्स को श्याओन झाल झाल कि अब आइए आइए देवराज इदर आओ जल्दिया इसे देखो हम लोग इसे उदर ढूंड रहे हो और यह यहां बैठा है अगर यह यहां है तो इसके चारों दोस्त भी यहीं कहीं आसपास होंगे अपरे इसका ठीक सख्या लखना शेटी कहा हो तुम क्या बात है उन्हें से कोई एक लड़का मिला है सिदा पुलिस टेशन जाओ उन्हें से कोई एक लड़का पकड़ा गया है ऐसा क्या तो फिर वह फोन करके पता लगाता हूं अगर वही पकड़ा गया है तो तेरे फोन करने से तू भी पकड़ा जाएगा तू इधर ही रह मैं और मामू जाकर देखते हैं ए नैंडी को फोन दगा है क्या हूँ अरे स्विच आफ यार अरे यार हमारी वज़े से मनू फंस गया ना अब बता दे मारो मारो साले को इतना मारो कि इसके होश ठीकाने आजाए यह रुग जाओ रहे यहीं पकड़ा गया है क्या है इसका चेहरा दिखाए यह दिखाओ रहे इसका चेहरा पता चला यह कौन है अब नहीं भाई यह बेचारा कोई और है लगता है आरे श्रवी ने इसे मुंबई से भेजा है मुंबई से नहीं मुंबई से नहीं यह लोकल लड़का यहीं पैदा हुआ है और यहीं पला बढ़ा भी है इसके साथ इसकी मां और वो चार गुंडे भी रहते हैं जो कुछ दिनों पहले बेल पे चूटे थे ए इतना पीटा लेकिन कुछ नहीं इतना सब कुछ जानने के बावजूद लॉक अप में बिठा कर हमारे सामने नौटंकी कर रहे हो नहीं सर मैं तो अपना यह नाटक कर रहा है क्या इंस्पेक्टर बड़े-बड़े टेर्रिस्ट को लाकर उनका मुझ खुलवाते हो कि नहीं लेकिन सर वो इस लड़के का मु अब आप एक ही काम कीजिए इसका ब्रेन मैपिंग कीजिए कीजिए डॉक्टर साब कीजिए मिस्टर नायक यस मैं आपको यह पहले ही पता चुका हूँ न वो कोई रस्पांस नहीं दे रहा है इस एबनॉर्मल डॉक्टर साब इसने पुलिस वालों को कुट्तों के जैसे मारा है हां मैं इसके हमारे स्कैनिंग करवाता हूँ उसके बाद पता लग जाएगा टी-बी-ाए, Diatic Brain Injury इस वक्त ये एक बच्चे के जैसा है इसे कुछ भी याद नहीं रहता है ये सब कुछ भूली आता है ये देखिये ये बच्चा याद नहीं रहता भूल जाता है उस दिन आप हमारे पुली स्ट्रेशन की हालत देखते तो पता चलता है मिस्टर नायक, आपके कोई बच्चा है क्या? हाँ, एक तीन साल का बेटा है क्या, क्या उसने कभी आप पर हाथ उठाया है? वो मुझसे कहीं ज़्यादा गुस्से वाला है, वो अक्सर मारता है जब वो बच्चा मारता है, तो आपको दर्द नहीं होता लेकिन जब ये मारता है, तो दर्द हुआ होगा हाँ, तो फिर आपके हिसाब से इसकी इलाज के लिए क्या करना चाहिए? सेल्स डेमेज होने के दो घंटे बाद अगर इसे लाय होते तो शायद इलाज हो सकता था, पर अब तो बहुत देर हो चुकी है, ओके, लेट उस ट्राइट टो गिव सम अधर ट्रीट्मेंट सर वो नगेटिव पॉसर्टिव मेरा बेटा मवाली नहीं है, उसने कोई गुनाह नहीं किया है, आप उसके साथ ऐसा क्यों कर रहे है सब्सक्राइब कर दिए, अब टो बहुत है कि आए, आप जाता आमगेजिए, आई आए आए, पूसर्टिव में चलेगा इए, इसमें चलेने के बाद सब पता चलिए और ये ये वाल पानिया, इसमें आप ये पादश्याज रहे है मिस्टर नायर यस्ट डॉक्टर अब ये थोड़ा थोड़ा रिस्पाउंस देने लगया है वो यह तो अच्छी बात है अलो तुम कौन हो तुम्हारा नाम क्या है मन्हों तुम्हारे घर में कौन कौन है मैं मा और बहन लड़का गली गली बटकने के लिए लड़की काम से जी चुरा कर इधर उधर कूदने के लिए और मैं अपने घर के साथ साथ दूसरों के भी अंडी बरतन गिसने के लिए पैदा हुई हूँ जिंदगी भर मुझे अपने पदी से कभी सुख नहीं मिला तुम लोगों से कुछ उमीर लगा बैठे हूँ मेरी ही किसमत फुटी है बेवकूफ हूँ कुछ पर को सेक्टी नहीं और खाने के लिए तैयार हो जाती है चल जबाद में खाना क्या मैमी तुमभी किसी और का गुछ्सा तुम मुझ पर क्यो उतार रही हो प्यारी मा सौ मैं क्यों है इस मनुख की बहन है समझी सवर्गय रंगा सहब की प्यारी बेटी सवर्गय भीम साहब की पोती सुर्गिया बाल ही को सबसूट होते हुए मेरी इस भेहन को आप टाचती हैs नॉटनखी की कमी नहीं है अरे डाटु नहीं तो और क्या करू तू भी तो मैंनत नहीं करता पयारी मा मेंनत करने वाले जिजान से मैनत करते हैं देहन की शादि było करवाटे और घरबार भी चलाते हैं इस मनोग की तरह है लेकिन response क्या जाल कि नई कर सकता कि कुछ नदे चोड़ कर आगया हूं क्योंकि कुछ लोगों को मैंड़ पैस नहीं नहीं कर पाए आप इतना लंबा भाशन दे रही हो ना मा तो फिर आप इसे कोई नौकरी की नहीं लगवा देती उससे पहले भूक लगिए खाना दो क्यों री मैं कोई महरा नहीं हो क्या मुश्किल से सब के पेट भर पाती हूं और इसके लिए नौकरी भी ढूंडू ठीक है नौकरी भी द ठीक है बेटा वो भी कर लूगी यह बता तो क्या चाहता है मैं दिल रात तेरे लिए मेहनत करूँगी ठीक है नौकर कितनी बार तुमसे कहा है जब मैं खाना खाऊं तो रोया मत करो मुझे एक साल का समय दो इसकी शादी भी करवा दूँगा और तुम्हें मारानी की तरह खबर छोंगा फिर भी आप रोति क्यों रहती हैं देखो भाई या पहले घर की हालत दो संबहलो मेंटारी क्या है वह से ही मैंने पहले ही मंग हमारा खांदान पटा यह ईकितना ओक्वार होती चेजँ करेंगा तो भिज़चि お servizet हो जाएगी तुपशने मां आँप तो ज किया बात है शांता बेहन, आज आपने बेटे को भी साथ लाईई हो है भाई साब, आपके कमपणी में इसे नौकरी दे दिजीए, इसलिए मैं इसे अपने साथ ले आई हूँ आजकल काम बहुत ही मन्दा चल रहा है, हमारी कमपणी घाटे में चल रही है इसलिए मैं उनमें से आधे लोगों को कम कर रहा हूँ कोशिश कीजिए ना शांत अबेहन हमारे लिए पराई है क्या ये हमारे घर में पिछले साथ-अठ सालों से काम कर रही है कोशलिया तुम जान कर भी आन जान जैसी बाते कर रही हो कहां तक पढ़े हो बेटा बीएसी कंप्यूटर साइंस डिगरी होल्डर हो बहुत अच्छी बात है तुम मेरी आँकों के सामने ही बड़े हुए हो कोई चोटी मोटी नोकरी हो तो भी चलेगी आप इससे अपने साथ ही रख लीजिए फिलहाल हमें एक ड्राइवर की जरूरत है और इसने बीएसी किया है वो काम देने में मुझे खुश शर मारी है कुछ दिन करोगे क्या करेगा ना इसकी चाचा भी ट्राइविंग करते थे और इसकी पिता जी भी काम पे कबसे आरो बेटा आज से ही आज शुक्रवार है न, अच्छा दिन है सर, मंडे को आता हूँ सर क्यों रहे हाध से क्यों नहीं जाएगा क्यों रहे हाध से क्यों नहीं जाएगा जाने दू छोड़ो ना शांता भेन उसे कुछ काम होगा निप्ता लेने दो ठीके सर, अब हम चलते हैं डाड़ी, न्यू प्रोजेक्ट का डिसकेशन है, मुझे फ्रेंड के घर जाना है, कार कीचा भी कहा है तुम अकेले ही जाओगी, बहुत ट्राफिक होगा, और मैं भी अभी तयार नहीं हूँ ट्राफिक का छोड़िये डाड़ी, मैं अकेले ही जा रही हूँ मनु, बेटा क्या तुम इसे वहाँ छोड़ दोगे, क्यों नहीं राज्योग आएगा ये तो पता था, पर इतनी चल्दी आएगा ये नहीं पता था, अब मैं क्या करूँ इसके बाद, भगवान बचाले, भगवान बचाले अब क्या करूँ, बार बार एक ही बात कहकर दिमाग मत खा, मैं आ रही हूँ मेरी माने मुझे खा पसा दिया, अब क्या दाबाओं क्या चोड़ू को समझ में नहीं आ रहा है सभी लोग आ गए हैं क्या ठीके ठीके पहुच रही हूँ मैं बस रास्ते में ही हूँ, आ रही हूँ मैं यहीं बैठे रहो, कहीं मत जाओ सॉरी, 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 अल्ड़ी हम लेज हो चुके है बात करने का टाइम है, चलो, चलो, काम, काम, कुछता बता बात करने का टाइम बात करने का टाइम आपके बात करने का मैं कमाल है, मुझे ड्राइविंग ने आती फिर भी एक शब्द भी नहीं का, सच में ये तो देवी है ए, तुम अपने अपको समझते क्या हो हां? तुम ये ड्राइविंग नहीं आती तो बता देना चाहे कि नहीं आती आज तक मैंने कभी अपने डैडी से जूट नहीं बोला, फिर तुमने क्यों बोला? मैं तुम से पूछ रही हूँ भूख मैडम, क्या? पेट की आग, सारे जूट बलवा देती है ऐसा है क्या, सॉरी, मैंने कभी अपने रैडी से जूट नहीं बोला, इसलिए मुझे गुस्सा आया मेडम, थीएटर में भी मीटिंग होती है क्या तुम जितने दिखते हो उतने शरीफ हो नहीं आपके साथ भी ऐसा है, जितनी बुरी देखती हैं उतनी बुरी हैं नहीं, तो आप चले मेडम आप चले चलो इन केस मेरे डैडी ड्राइविंग करने के लिए कहते तो तुम क्या करते वो क्या है न मेडम मैं एक दो दिन ड्राइविंग क्लास में जाके ड्राइविंग सीख के उसके बाद जूटी जुआइन करना चाहता था लेकिन प्यारी माह है न वो नहीं मानी कहने लगी आज अच्छा देन है और मैं फंस गया हम ओके शांत आंटी के बेटे हो इसलिए मैंने माफ किया चलो तुम्हारी सच्चाई तो सामने आ गई खेर छोड़ो दो चार दिन में मैं तुम्हें ट्रेनिंग दे दूंगी तुम चिटकी बजाते ही सिख जाओगे ओ आप कितनी अच्छी है मेडम ट्राइविंग भी सिखा अन्नू मेरे बेटेने अच्छी गाड़ी चलाई ना क्या तारीफ करूँ शांता आंटी गाड़ी जरा भी हिली नहीं अच्छा इतनी अच्छी चला लेता है मैंने तो कभी देखा ही नहीं देखो कार की अपनी ही मेथेड होती है ए बी सी मेडम यह सब मैं स्कूल में पढ़ चुका हूँ पहले मेरी बात सुनू ए मतलब एक्सिलेटर बी मतलब ब्रेक सी मतलब क्लच फर्स्ट ब्रेक और क्लच के उपर पैड रखो अब अंदर डालो हां क्या डालो चाबी इसके ब स्मूद्ली हैंडल करते हुए स्पीड को बढ़ाने के लिए धीरे से गेर चेंज करो गाड़ी स्पीड में हो तो सडन ब्रेक नहीं लगाना चाहिए सौरी मेडम ठीके अब गाड़ी को न्यूटल करो धीरे से आगे बढ़ाओ तुम हस क्यों रही हो ऐसे ही मेडम डालो सब बाते कहींगी तो इसका मतलब कुछ और होगा हुम उनलोग इतने कं समझदार होते है क्या बेचारी लड़कियां जो खेल लड़कियां वो लड़के पूरी जिंदगी में नहीं खेल सकते आप भी एक लड़की हैं बुरा मतमानना लड़कियों के बाड़े में एक हाव को भूल जाते हैं एशो आराम की जिन्दगी पैरों के नीचे गाड़ी फिर अपनी अलगी कहानी आखिर में क्राइम स्टोरी बाप प्रेबाप पहले तो तुम्हारे मुं में जबान ही नहीं थी मा की सिफारिश लेकर आये थे अब देखो कैसे पटर-पटर कर रहे हो जैसे को भाट बेड़े समझधार हूं ट्यूंत क्यों मेडम मेरी फ्रेंडी जा रही है गाड़ी रोको तुम यहीं रुको में आती हूं ए अनिता हे अनिता हे अनिता हे अनिता कैसी हो तुम चल रहा है बस जी रही हूँ तू कैसी है बता मैं तो ठीक हूँ पर तुम्हारा चेहरा क्यों ऐसे उत्रा है मैं जिन्तेगी से बिल्कुल तंग आ चुकी है क्या कह रही है पूरे घरवालों के खिलाफ चाकर जिस राहुल से तुने प्यार किया उसे से लव मैरेश भी किया तो फिर दुखिये क्यों है तू सब कुछ छोड़कर मैंने सोचा था मैं उसके साथ खुश रहूँगी लेकिन जैसा हम सोचते हैं जिन्दगी वैसी नहीं होती अनू अब बड़े बड़े लोग बड़े तरीके से सोचके छोटी-छोटी बातों को भूल जाते हैं एशो आराम की जिन्दगी पैरों के नीचे गाड़ी फिर अपनी अलगी कहानी आखिर में कि अपनिंग ऐसे कैसे सरवार हैंग हो गया आई डोंट कियर वाट यू डू दू फिक्सिट इमिंडेटी राइट ना ओके सर हम नहीं कर सकते इसके लिए इसके इंजिनियर बुला नहीं होगा इसकी हमें जरा भी जानकारी नहीं है तो क्या है जानकारी हां डैडी जरा में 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 मानु को फोन करके उसे मंगवा लेती हूं और इंजिनियर को भी कॉल करती हूं नॉंसेंस हेलो हेलो मैंडम हेलो मनु जी मेरा मुबाइल कार में छूड़ गया है उसे जरा लेकर आओगे मैंडम एक्चुली सर्वाट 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 टों टेंट इंड रिजन हां ओ थैंक्यू क्या प्रावलम है तुम नहीं समझ पाओगे जरा चुप रहो है है सुजन सेम ओल प्रावलम सव हैंग हो गया है इंचल दी ओफिस में आओ सर ठीक हो गया ओ तुमने कंप्यूटर साइंस भी पढ़िया ना यह तुम्हें भूली गया था फैंटास्टिक यह ग्रेट कि इतना टैलेंट होते हुए भी तुम ड्राविंग क्यों कर रहे हो उस दिन बताया था न मेडम पेट भरने की मजबूरी जूट मत बोलो सच बताओ ना तुम क्या बनना चाहते हो ऐसे कोई बड़ा सपना तो नहीं है MSC के बाद PhD करके Software के फील्ड में कोई छोटा मूटा नाम कमाने का एरादा है क्या आप Infosys नरायन मूर्थी को जानती है उनके लेबल तक पहुँचना चाहता हूँ ऐसा मुम्किन है क्या मुम्किन हो या नामुम्किन हो सपना देखने में अपना क्या जाता है आपको पता है मेडम एक बार स्वामी वेवेका नंजी ने क्या खाया था हेलो मेडम हाँ आपको क्या चाहिए एक गिफ्ट चाहिए मुझे मेडम आपको किस तरका गिफ्ट चाहिए ये गिफ्ट आपको किसे देना है मेडम लवर को फ्रेंड्स को ब्रदर को या सिस्टर को सिंपल और लवली होना चाहिए तो लावर के लिए कहिए न मेडम कहा है ओ, इधर ही है मैं तुम्हें कहा ढून रहा था मेडम, ये मनीपूर से आया हुआ बिल्कुल नया माटीरियल है ऐसा वैसा गिफ्ट देने का कोई मतलब नहीं है मेडम अगर किसी को गिफ्ट देना ही है तो उसमें अर्थ होना चाहिए जब हम किसी को गिफ्ट देते हैं तो हमारी फिलिंग का पता चलता है देखे, इस ग्लास के अंदर एक खेल चल रहा है कहते हैं कि ये जिन्दगी ही एक खेल है मैडम, हमें अपनी जिन्दगी को इसी खेल की तरह प्यार से गुजारना चाहिए। आज कल लोगों के अंदर से फेलिंग्स खतम हो गई है मैडम। हम अपने दिल को चीर-चीर कर दिखला दे तो भी कोई नहीं समझता। प्यार तो सिर्फ नाहमका रह गया है। लेकिन इस गिफ्ट में सब कुछ देखता है मैडम। इसे पैक कर दो। ओके मैडम। चलो। कहां चले मैडम। एक लॉग डाइपर चलते हैं। अरे मैडम, गिफ्ट किसके लिए है। एक स्पेशल इंसान के लिए। मुझसे भी परदा हां। ऐसा कुछ नहीं है। अब हम जा रहे हैं न, तो मैं खुद बता चल जाएगा। मैंने इसलिए पूछा, क्योंकि बात चुपाने से तकलीफ होती है और थोड़ा मुश्किल भी होता है। मैडम, ये लड़कियों का गिफ्ट खरीदने का कोई रिज़न ही होता और नहीं देने का होता है। अरे, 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 बस करो। मैं जान चुकी हूँ कि तुम लड़कियों के बार में बहुत कुछ जानते हो। और ये भी साबित हो गया कि तुम कंप्यूटर जीनियस हो। एक मिनिट हा। हेलो। हेलो, अनु, तुम कहा हो। शांता बेन को चक्कर आ गया है। तुम मनु को लेकर चल्दी आ जाओ। ठीक है, मम्य, अभी आती हूँ। क्या हुआ मैडम? क्या बात? घर चलते हैं, गाड़े घुमालो। घपरानी की कोई बात नहीं है। इन्हें बस आराम की जरूरत है। मैंने दवाईय लिग दी है, शील भी आल राइट। बेटा तो कमाने लगा है ना। अब तुम क्यूं काम करती हूँ। दूसरा कोई बावर्ची मिलने तक हम लोग एड़ेस्ट कर लेंगे। समझाने पर मानती का हैं सर। भाई साब बेटी की शादी भी करवानी है। काम नहीं करूँगी तो पैसे कहा से आएंगे। बेटी की शादी की चिंतं मत करो। हम लोग नहीं है क्या। वो सब हम देख लेंगे। तुम्हारी बेटी की शादी हम करवाएंगे। सव में हमारे लिए हमारी बच्ची जैसी है। मनु को कभी हमने ड्राइवर की नज़र से नहीं देखा है। एक मिनिट। हलो। हाँ। एजी अभी तक हमारे घर में शांती, सुकून, खुशाली सब कुछ था। लगता है अब नहीं रहेगा। क्यों क्या हुआ। अब आ रही है सुनामी। कब आ रही है। हम। अब एकदम आराम कीजिए। अब आप काम पे बिल्कुल नहीं जाएंगी। और ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ। सुदर्शन जी ने कहिए। अच्छा मा, मैंने आपसे एक साल की महलत मांगी थी। अब तुम देखती जाओ। मैं क्या करता हूँ। पता है मुझे। पहले कुछ बन कर तु दिखा। तब तक मुझे हाथ पे रमारने ही पड़ेंगे ना। वाँ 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 इस उमर में इतनी है एनरजी। अब तुम देखती जाओ मा, मेरे कंदे मजबूत हो गये। अब घुमेंगे, फिरेंगे, नाचेंगे, गाएंगे, एश करेंगे और क्या। मैया, आज गाड़ी लाए हो ना, मुझे एक राउंड घुमा दो ना प्लीज। हलो, साब अभी ओन ड्यूटी हैं। तुम्हारी मा रिटायर हो गई है, इसलिए उसे घर पर ले आया हूँ। बोस के साथ मैं कभी धोका ने कर सकता। तुम क्या सत्यवादी हारिष्चंद हो। मेडम, आप ग्रिफ्ट कार में भूल गई थी। मैं तो भूले गई थी। दीदी, तुझे नहीं लगता कि तुने बहुत बड़ी गलती की है। ये भी भूल गई कि तेरी एक छोटी बहन है। मुझे बता है बेना शादी भी कर ली। ए पगली, किस से कैसी बात करनी है अब तर नहीं सीखी क्या। ये शांता बहन का बेटा है। बहुत हो गया कौशलिया। बेटी घर में आई है, उसका वेलकम करने का ये तरीका है। किदर हैं, किदर हैं आपकी पती। दिन में एक बार कॉल करते थे, पिछले एक हफते से वो भी नहीं किया। सहर नहीं कर सके, इसलिए चले आए। इसलिए चले आए। मतलब और कॉन है। चलो बाहर आजाओ यार। हमने सोचा था सुनामी ही आएगी। अब तो भूकम भी आ गया है। हूँ, हो गया कल्यान। क्या बात है दीदी, आते ही मेरे लिए गिफ्ट। तेरा सिक्सेंस सूपर्ब है। हेस्टाइल तो अच्छा है। दिखने में भी बुरा नहीं है, हीरो जैसे लगता है। मेडम, जितना आपने बताया था, उससे भी ज्यादा तेज है। वो कौन है मेडम, जोकर जैसा लग रहा है। सुभाश, उर्फ, सुभू। अन्नो, मेरे बारे में ओवर बिल्ट अब देकर सब कुछ बता देना। लंबे सफर से आकर मेरी पूरी बॉड़ी स्ट्रेन हो चुकी है। सो, स्टोर रूम कहा है। स्टोर रूम किस लिए? रेस्ट करने के लिए। कोई दिखाई नहीं दे रहा है। कहां गई वो अन्नपूर्णादेवी शांता अंती। शांता अंती। शांता जी की तब्या ठीक नहीं है। वो अभी यहां काम करने नहीं आएंगी। ओ, इसलिए अपने बेटे को यहां बावर्ची बना कर भेजा है। अरे वो यहां बावर्ची नहीं है, वो सिर्फ ड्रावर्इग करता है। ओ, ड्राइवर है। ड्राइवर नहीं है वो तो मजबुरी जबूरी है। ड्राइवर नहीं है तो फिर? मालिक है क्या? दाटी। तु आ गई बेटा सब जगे भटकर हो गया ना अब कल से कॉलेज जाना दाड़ी बेटा क्या हुआ बेटा क्या बेटा क्या बात है दाड़ी वह क्यामपस में यह जैसे यह कर रही है ऐसे तुझे भी करना होगा अम सीनेरा जो बोला है वह करना ही पड़ेगा ए समझाना इसे जाना चल कान पकट उटक बेटा कर बूर का रही है चल अची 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 धरते हैं यह तुने करते कि ने यह यह वह नपाल अरे कहां चल दी यह रोमात मैडम मुझे बताव वह कौन है हमें कोई लफडा नहीं च सर आप यह नहीं समझ पाएंगे आप यही रूखे चुरो मैडम लेकिन मनु तब कि यह यह को ने इसे किसने परिशान किया है अगर मैं का हूँगा मैं अक्यले ने किया तो इन सब का दिल तूट जाएगा और अगर कहूं कि इन सब लोगों ने किया तो मेरा दिल तूट जाएगा अब अब अटा तू किस किस से भीड़ेगा करियुक का क्रिशना हमें बचाने आगे आगे गाना सुनाने के बाद ही पता चलेगा कि कव्वा है या कोयल है कहावत को छड़ो तुमने इतनी बड़ी-बड़ी बातें किया और अगर मैंने तुम्हारा जवाब नहीं दिया तो मेरा दिल नहीं दुखेगा कर दो कीस्त बेटों क मैंना सब्सक्राइब रस आख द्रूंप गुदाई को अ आइ ढौ कि अब्लिया जी है कि अ घृथ एक अ जी जौबल द्रूखेगा अपने लड़कों को मार रहा है, फड़ा फड़ा जाओ अहाओ ऋहाओ लड़कों को वहाओ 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 अपने करता बार मनुख यह तो पूरे गृप है भारी है यह तो हम सब का भी बाप है यार चलो भागो यहांसे चलो भागो जल्दी करो मनुख उस लफले के बाद क्या हुआ यह बताओ तुम कॉलेज से सिधा कहा गया उसके बाद क्या हुआ बताओ मनू, come on tell me मनू, come on come on damn it, speak up, what next ये क्या है मनू, तुमने ऐसा क्यों किया मेरी बच्ची को फिर उसी कॉलेज में जाना है वो लोग कुछ कर दिये तो क्या कर लेंगे सर, अगर आज सर जुका दिया तो कभी सर नहीं उठा पाएंगे आज तो तुम उसके साथ थे, अगर कल तुमारी दुश्मनी दीपा पर उतार दी तो उन्हें देख कर तो मुझे ऐसा ही लग रहा था कि वो लोग गुंडे हैं सर, आप इतना टेंशन क्यो ले रहें छोटी मेम को लाने ले जाने मैं जाऊंगा वो क्या कर लेंगे सर, वो दो लोग आए तो चार लोग भेज दूँगा चार आए तो आठ, आठ आए तो सोला, सोला आए तो सोला आए तो बात देश और क्या ए पगली, जरा चूप रहे है आपुन यही बात कहने के लिए जुबां के नोग पे रखकर कब से इंतिसार कर रहा था वही बात इसने बोल दी दीपा, तुम कितने दिनों तक दूसरों की फाइट देखती रहोगी तुमने कभी मेरी टेरर फाइट नहीं देखी क्या तुम्हें इतना डर लग रहा था, तुम मुझे आवस दे देती कितना फेकोगे भाईया, चुप चप कीचन में चलो, आज खाना तुम्हें बनाना है, चलो दीदी, सब के सामने इंसल्ट मत करो, मैं यहां बावर्ची बनने नहीं आया हूँ डिग्री हासिल करने आया हूँ, चाहे मुझे कितनी भी तकलिफ क्यों ना हो, इस बार मैं डिग्री लेके ही रहूँगा बिल्कुल सही कहा, जब मैं डिग्री कर रही थी, तब से तुम यही कह रहे हो, आज मेरे बच्चों की डिग्री पूरी हो गए, पर तुम्हारी डिग्री का पता नहीं इसमें अप उनकी क्या गलती है, उन लोगों को मुझे पास करके आगे बढ़ा देना चाहिए था, हर साल सिलेबेस चेंज करते रहते हैं, अगर उनके बच्चे उस कॉलेज में पढ़ते होते तो इस तरह सिलेबेस चेंज करते क्या, चाहे कोई कुछ भी चेंज कर दे, ले फुल अन्जॉय किया हमने. बस हो गया, सोझा. दीदी, इस तरह का गिफ्ट कोई अपनी बहन को देता है, क्या? क्यु योद क्या हुआ, अच्छा नहीं है, क्या? अच्छा तो है, लेकिन ऐसा गिफ्ट अपने लवर्ज को दिया जाता है. मैं भी किसी से प्यार करती हूँ उसी को दे दूंगी गुद नाइट परसो में यहां से गिफ्ट ले कर गई थी उसी तरह का एक और गिफ्ट चाहिए सारी माडम, स्टाक खत्म हो गया है और आने में दो चार दिन लग जाएंगे मेरे पास उससे भी बड़िया गिफ्ट है अगला महिना आशार का है और फिर सावन शुरू हो जाएगा ठीक है? अरे बेटा, तुझे भी कुछ पूछना है तो अब भी इसे पूछ ले आपने ही सब कुछ कह दिया ना मा? अरे अन्नू बेटा, आओ न गाउं से ही मेरे कुछ रिष्टेदार आए हैं सोमया के रिष्टे की बात करने के लिए आओ बेटी अंदर आओ नहीं रहने दीजिए, हम यही से गुजर रहे थे अगर मनू फ्री है तो उसे ले जाने के लिए हम मैडम, मैंने सुबह सर को फोन कर दिया था कि आज मैं नहीं आ पाऊंगा टैडी ने मुझे कुछ नहीं पताया, इसलिए मैं आ गई खेर छोड़ो, मेरा ना अच्छा ही हुआ सोमया से मेरी मुलाकात हो गई लड़का यही है ना जी है मैडम बस एक दिन की बात है, सोमया के रिष्टे की बात है इसलिए रहने दीजिए, कोई बात नहीं अच्छा अब हम चलते हैं, आप अपना ख्याल रखिए ऐसे कैसे हो गया यार, सहीं वक्त हैं नहीं मिल रहा है देखो अनू, ऐसे में तरह कुछ कहना मेरी सबसे सहीं नहीं है क्यूंकि उसकी बहन की शादी की बात है न, देखो तुम ही सोच लो अरे किसी तरह से सेटल होने की सोच, सरा उनको देखो, एक तो माथे पर तिलक लगा कर बिलकुल ढोंगी ढोंगी जैसा लग रहा है दूसरे को देख, अपनी बाल बढ़ा कर बिलकुल जोगी जैसा लग रहा है, ऐसे लोगों की दोस्ती तुम्हारे लिए अच्छी नहीं है क्या बात है रे टकले, ये लड़की हमारी तरफ इशारा करके हमारी बुराई तो नहीं कर रही है गई अरे चुप करना यार, वो दोनों देख कैसी प्यार की बाते कर रहे है चानते हो नंदा मैं तुम्हें बहुत प्यार करती हूं मैं अपनी लाइफ में तुम्हें मेस नहीं करना चाहती अकर तुमने मेरे साथ धोखा किया तो मैं सिंदा नहीं रहूगी आगर तुम्हारी मर फूल टाइम अट्डे पे रहने वाले लोग यह मच्छर के अलाज तरीर पे मांस नहीं है और चला है गुंडागर्दी करने हां तुझे दिखाई भी नहीं देता तु बड़ा अदमी बन गया क्या रहे हम लोगों को भूल गया ना बिल्कुल सही का तुमारी वज़े से पहले कोई नौकरी तलाश कर वरना हाट खराब हो जाएगा अरे ये क्या यह लड़की की फुटो है क्या लगता है लड़की का बाप है अरे यह फुटो अरे यह मालीक है पूरी दुनिया गोल है, घूमती ही रहती है, फिर भी एक बूंद पानी नहीं छलगता, इंसान भी चक्कर खाकर नहीं गिर रहा है, ये कैसे, इतनी ग्रेट सोच और किसी की नहीं होगी, अदीप्स, मैंने एक बहुत बड़े प्रॉब्लम का पता लगाया है, मैं खुद ऐसा क्या, ओके, लेडी फर्स्ट, तुम पहले बताओ प्रॉब्लम, साइब स्क्वेर थीटा प्लस को स्क्वेर थीटा इस एकुल तो ब्रॉब्लम है, इस अमेजिंग यार, क्यू मनुजी, एक विक बिल्कुल दिखाई ही नहीं दिये, बहुत बजी हो क्या, जिया मैडम, शादी की तैयारी चल रही है न, थोड़ा बिजी था, आपने चेक बुक मंगाई है, मेरे लिए क्या, दीदी सुनो न, जरा इधर आओ न, प्लीज, प्रॉब्लम सॉल्व करने में हेल्प करो, प्रॉब्लम, क्या प्रॉब्लम है मैडम, जरा मुझे बताईए, हलो, यहाँ कोई फाइटिंग वगरा नहीं करना है, प्रॉब्लम है, मुझसे ही सॉल्व नहीं हो रहा है, मनु, देखो, अगर तुमसे नहीं हो सकता, तो ना कह देना, लड़कियों के आगे शोफ मत करना, आपकी बात सही है, मैडम पर देखाईए, तो सही, दिखाईए, दिखाईए, इतनी सी बात, ये तो एजी है, ये वाइ, एजी कहने से काम नहीं चलेगा, प्रॉब्लम सॉल करकर बता, ये बाता है, लगदा है, करदेगा, इधर इधर, उधर, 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 हाँ, ऐसाही, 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 हाँ, हेल्पिंग नेचर, नहीं है, ओके, ठैंक्स, और यह अप्लाय करनी थी इसलिए दिपा किसी को कम मत समझा करो वैसे मेरी हेल्प की वज़े से यह सॉल हो पाया है वैसे मेरा भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम है बड़ा प्रॉब्लम है चलो दिखाओ दुनिया घूंती रहती है सार दुनिया घूंती है आपने देखा ना किसी को बताना मत इसको भी नहीं पता इस बार यह पास हो जाएगा हाई शांता अंटी यह लिजे डाड़ी हाँ सॉमया नहीं आई किया अपने फ्रेंस को इन्विटेशन कार्ड देने गई है यह लो आपका बहुत बहुत शुक्रि कार्ड दिखाना है शादी गाउं में है मैं नहीं आऊंगा शहर की शादिया देख चुका हूं गाउं की भी देख लेते हैं नमस्ते साहब नमस्ते आए ना सब तयारिया हो गई आए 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 यह मनू क्या यह कार्टून बिलकुल चोड जैसा लग रहा है ना है यहां हैं आखास मेहमान है एक यह गर्मी है मेरा पुरा ग्लैमर खराब हो गया इसलिए में गावookie आखक्स दो मेरे मजार रहे हैं शहर में डायंडर मिलता नहीं है वेरी घुड यहां कश के लिए पाइप बिच्छा है इन समेजिंग तुम तो जानती ही वह दस बशे से पहले सोके नहीं उठता है वह सो रहा प्र अब तक जाक्य उठाओं बहुत काम है जैसे मैं उठाओं और ऑफी जाएगा वह कोई रंगा या पंगा जा जाकर उठाओं उसके बारे में ऐसा मत बोलो सर आपको पता नहीं वो क्या चीज है आपके जैसे कई आया और कई चलेगे हमें यही रहना पंगा नहीं लेंगे हां क्यों बै बच्चो तू उसकी बहुत ही ज्यादा तारीफ कर रहा है हम शहर वाले हैं वो कौने यह भी मैं जरा देखी लेता ह तुम सच में देखना चाते हो क्या मेरा क्या है मैं तो भूला देता हूँ जारे जा आवाज दे उसे यह कौन है जो पंदर की तरह चड़ रहा है रंगा ओ रंगा काओन है वो जो मुझे आवाज दे रहा है है अब मसा देखना चिलके ने आवाज देकर मेरी दीन खराब की क्या कहा चेहरा दोने मेरा नाम सुनते ही चेरे पर पसीना आगया होगा उसी से क्यों नहीं धो लिया तुने यह शहर से आये हुए है इस गाओं के लोगों की आज तक इतनी हिमत नहीं कि वो मुझे डिस्टर् कर रहो होताला हुआ हो यह उठने का ilmeya शादी का घर है जल्दी पानी छोड़ोह बहुत काम है यार है यह यह क्या और इस आज रहां रात को एकपेक अहां यही है ले जाकर दे दो उने आंटी वहां क्या चल रहा है अच्छा वहां आरे वो मेरा मन वो बहुत अच्छी महंदी लगाता है ना इसलिए बहुत सारे बच्चों ने उसे घेर रखा है अच्छा तोम्या यह तुम हो यह तुम्हारा हीरो है और यह छोटी-छोटी कल यह सब तुम्हारे नन्य मुन्य हैं और यह देखो यह तुम्हारी जिन्दिगी का प्यारा सा रास्ता भाईया भले यह तो महंदी अच्छी नहीं लगाते लेकिन एक्स्प्रेनेशन बहुत अच्छा देते हो अब बहुत हो गया चुड़ो यह सव्यारा आपको भी लगवाना है तो आईए बैठिये हटे जगे दीजे आथ आगे लागेए जैसे तुमने कहा था इन लकिरों के जैसे हमारे जिन्देकी भी है क्या उपर वाले ने एक एक लाइन को कहाँ कहां जाकर चुड़ना है यह पहले से लिख दिया है वह बहुत बड़ा कलाकार को दो का मैं मैंने बोला था उसे ठीक से करना संजा ठीक भै यह चिंपांजी किसी सरक्ट से भाग किया है या बाइस ही तब ही तो ऐसा कर रहा है यहां पे लेटके भालू की तरह कि तरह की उखरा है अई इसे यह करें आख करने वाले है देख अभी मजा चकाता हूं उस पिखने को देखो बिल्कुल लग रहा है दोनों को मिला के खाएंगे तो बहुत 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 सब्सक्राइब ए रंगा भाई मेने तुम्हें कहां कहां नहीं दूड़ा को मार्केट में बाजी की गारी आ गई है उसे प्रक्रमा करवा तो फूरी लोरी खाली करना है क्या हम अभी अब मेरा कमाल ये काम मैं इसे किस तरह से खर लाता हूं पिर देख ना ये बंदर की तरह चोड़ करके अजगर कि देखना तुझे साहरो आ इधरा है बता वो रंगा थारे आसा था कुछ में भूला है है अब हम शहर वाले उड़ती चड़िया के पंगिन लेते चल बता क्या का कुछ बोला ही निसे मानले तु मेरी गल्फ्रेंट है अब चल बता आना क्या बोल रहा था अच्छा तो यह वात है तुसरों हेलो इसना क्लोज नहीं है जड़ा दूरत चल बोल मैं नहीं बताऊंगा तो आप मुझे जाने नी दोगे और बता दे तो रंगा और मेरा पंगा हो जाएगा थिर भी अपना दिल पक्का कर लो बता ही देता हूं बताया रंगा भाई ने आपके बार में क्या काता है यह शहर के रहने वाले लोगों के अंदर दम तो होता नहीं और उनका शरीर अब तू बता मैं क्या करके दिखा हूं वो लॉरी देख रहो समने सावान से भरी भी बस वो सावान उठागे अंदर रखना होगा पर मुझे लगता है काम तुम कर पाए यह शहर वाले अगर मन बना ले तो वो कुछ भी कर सकते है जाब बता दे अपने रंगा को हाँ हाँ मेरी आखों के सामने अंधेर क्यों हो रहा है खाली होगे ना बच गया क्या बात है इतनी जल्दी खाली कर दिया मान गया असली मर्द को यह सब काम करना ही चाहिए वरना खाना आजम नहीं होता हूं इससे कुछ हैवी हो तो बताओ छोटे काम करने यहीं काम बचा था वह भी हो गया काना लगाने के लिए कह देता हूं जाकत भाड़ को बढ़ी मा अरे खुश रहो खुश रहो दादी खुश रहो बीटिया सासुना अरे उठो अठो बेटी सुन सरवा सुखी रहो वह थे घ्र परोग्राम कंद कर ले या फिर अपना मेक अप कर वाले एसे बार बार आणे अपने बहन की शादी में ऐसे नौटन की बास को बुलाने की क्या ज़रती यह तो बढ़ दो कि तरह बढ़ गए लिए इसे बत तमीज कहीं कि मुझसे जबान लड़ाती है अगर मेरी बेटी होती तो पता नहीं क्या करती मैं ज़र संसकार है ऐसे लड़की के मैंने ऐसा कुछ नहीं किया मनू वो बस ऐसे ही मुझस पर नाराज हो गई क्या हुआ उनको उन्हें कुछ नहीं हुआ है ज़र आपने आपको देखिए और हमारी सौम्या को देखिए सौम्या कैसी है और आप कैसी है ऐसे फैशन गावाले कभी लाइक नहीं करते है शहर वाले हाई बाई कहते हैं तो गाव अले करते हैं ऐसी वाते करो ही मत वो लोग भी खुश और हमें भी आशिरवाद हाँ लगे या लग बाद मेडम एक बार साड़ी तो पहनिए उसके बाद देखिए सोने के लिए कोई जगा बता बहुत नीन आ रही है अरे फिकर क्यों कर रहे हो मै अब यह तो आए लेकिन शहर से क्यों आए है वही मैं पूछ रहा हूँ तुम आए तो आए लेकिन शहर से क्यों आए अब जाके मुद्दे पिर अग्लास प्राओं पहले मेरी बात तो शुन घख्वान कमाल का सीन लिखता है तुभी बिल्कुल मेरी तरह जेंटल मैन एक फाइन मॉर्निंग वन फाइन मॉर्निंग सुरज धीरे धीरे डूब रहा है मॉर्निंग में सुरज उखता है डूपता नहीं है और यही तो मुझे चाहिए था यही देखना चाहता था कि तुम मेरी कहानी ध्यान लगा कर सुन रहे हो या नहीं सुन रहे हो ध्यान लगा कर सुन रहे हो शाबास तो मैं कहा पहुंचा था अभी तक तुमने स्टाटी नहीं किया यार वह सूरज उग रहा था शूरज जैसे जैसे सर पे जा रहा था सामने सड़क पे कोई चंचन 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 वोकिंग करती हुई तो लड़की तेरी मा थी बे बोलना कॉन लड़की थी वाकवास करता है दोने सामने सी आ रही थी उसी को मैंने उसी देखा बवार तो तो उससे पढ़ी यह पटा सा करल्व मुझे ऩो चैसलों करेटा पब मैं किसलाश चुद्फ निया को पहला क्युंग रहा था किन्वों क्रूम फिल्म यह से अलग सोब्म अग तर्वी रेस पेंनता है तुने नहीं लाल था हां यार उसके बाद जाकर मैंने उसे अपनी लव स्टोरी सुनाई और उसे रिट शर्ट समझ कर अपने साथ लेकर आगया तो क्या तुझे उसी लड़की को लेकर आया क्या तो समझा नहीं क्या नहीं 1997 अगस्ट 15 मैंने अपनी गड़ी देखी टाइम सारे 8 दूजरे की गड़ी में देखा तो सारे 10 बज रहते करेक्ट सारे 10 टाइम तो मेरा खराब था बंदा उसे डूंटा हुआ सीधा कोलेज गया वह नहीं थी पता है तुझे कहां थी वह एक शेर के लड़के कहात पकड़के बाग गई तो ही बताओ ये इंसाफ है आज कल इंस इसे परशान होने की जरूरत नहीं है तेरे लिए एक आओ इस्टोरी है और एक नहीं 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 सुनना पड़ेगा भे बंदर है उटबे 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 तेरी ड्यूटी चाली होगे जलो ये सुनाएगा क्या ज़त्म हो गया ठीक है तो चलाओ फिर सोजाते मै सोजाओ अपनी कानी खतम करके अंडी बरतन बाहर निकाल देना निकाल देना निकाल दूँए ने पूरी स्टोरी सुना दी किया तुम्हें सुना दिया स्टोरी में उनकी घड़ी बिगड़ गई थी ना वह घड़ी मैंने बिगाड़ी क्या लेकिन क्यों तुम्हें क्या कर अनों के लव स्तोरी कैसे शुरू ही है सुनाओ क्या यार यह क्या यार वंस अपने टाइम वन अरली मॉनिंग जब सुना जुगा हर अर। हमारा गाँ, हमारे लोग और हमारे तौर तरीके ये सब दीपा को बहुत पसंद आया। वो जैसे इसमें रम गई। उस पागल को ये भी पता नहीं रहता था कि वो क्या कह रही है। चलो एक जिम्मेदारी तो कम हुई, हमारी सौम्या सदा सुखी रहे। ये शादी इतनी आराम से हो जाएगी, मैंने कभी सोचा भी नहीं था। सर हेल्प नहीं करते तो मुश्किल था। मेडम, उनका कर्ज में कैसे उतारू, मेरी समझ में नहीं आ रहा है। तुम्हारी जिम्मेदारी को उन्होंने उठा लिया। और उनकी जिम्मेदारी तुम उठा लो, हिसा बराबर हो जाएगा। उनकी जिम्मेदारी मैं? बताईए मेडम, मुझे क्या करना पड़ेगा। अकेला नहीं कर पाया, तुम पूरा गैंग है, उनके साथ मिलके करूँगा। अनू, तुम्हारी सर की दो बेटिया हैं। एक है अनू, और दूसरी है दीपा। मतलब की मैं। तुम मुझसे शादी कर लो। मेरे डाड की समेदारी फुल क्लियर। यहाप क्या रही है मैडम, आपको पता है न, ऐसी बाते मजाग में भी नहीं की जाती। मैं भी इतने दिन से वही सोच रही थी। मेरी बात को कोई सीरियसली लेता ही नहीं। मैं साड़ी में बहुत अच्छी लग रही थी ना। हम दोनों की जोड़ी बहुत सूपब लग रही थी, ऐसा लोग कह रहे थे। मैडम, यह किसने कहा। अब मैं कौन हूँ, तुम कौन हो मैडम, तुम कितनी अमीर हो, मैं गरीब हूँ। आपकी हैसियत क्या, मेरी आउकार्ट क्या, आस्मान पर कोई सीरी नहीं लगा सकता। यह फिल्मी डायलॉग छोड़कर, मैं तुमसे स्ट्रेट अवे कहती हूँ। मैं तुमसे प्यार करती हूँ, मनू। मैडम, मजाग मत कीजे, चलिये। हलो, पहले मेरी बात कज़वाद दो। ठीक है मैडम, आप अपने पिदाजी से क्या कहेंगे, मुझसे प्यार करती है, ऐसा हो सकता है क्या। बात करती है। अगर मैं डाड़ी से कह दूँगी, तो तुम हाँ कह दोगे। यह तो पीछे ही पड़ गए यार। कहेगी तो ठीक है। माल लिया मैडम, आप जाके डाड़ी से कहिए, वो हाँ कहेंगे तो फिर देखेंगे। मैं कह दूँगी, किसी से नहीं डरती है। मैं क्या अपने बाक से डड़ती हूँ, मुझे समाझ क्या रखा इसने। मनु, मेरे केबिन में आओ। मनु, यह सब क्या चल रहा है। सिर्फ मजाक मस्ती से काम नहीं होता है। तुम सबको इंटेटेन करते रहोगे, तो काम कैसे चलेगा। वैसे भी यह लड़किया शरीफ नहीं है। तो ज़रा डिस्टेंस मेंटेन करो। मेडम, मैं कौन सा डिस्टेंस मेंटेन करूँ यही समझ में नहीं आ रहा है। क्या है न मेडम, आठ गंटे चुपचाप काम करके पगार लेकर घर जाएंगे, यह सोचकर यहां आएंगे। तो कंपनी के लिए कौन काम करेगा। सबके साथ हसके बात कर लेंगे। तो हमारा क्या बेगड़ जाएगा। बेचारों का जरा दिल बहल जाएगा। और माइंड फ्रेश रहेगा। तुम बहुत शाप हो गए हुँ मनू। मैंने तुम्हे इसलिए बुला है कि हमें शाम को जरा बाहर जाना है। तुम फ्री रहना। दीपा मैडम को कॉलेज से घर छोड़ना है। उसके बाद फ्री हूँ। ओके केरियोन। ठीक है मैडम। मैडम चलिए। इतने लेट क्यों हो गए। लेट हो गया। मैं तो करेक्ट टाइम पर आया हूँ। कॉलेज का टाइम तो करेक्ट है। लेकिन तुम्हें यहां एक घंटा पहले आना होगा। मुझे घुमना है। घुमना है। ठीक है मैडम। मैं सर से बात कर लेता हूँ। वह हां कहेंगे तो एक घंटा क्या। दो घंटे पहले आजाओंगा। तुम्हारी सर से क्या मैं डरती हूँ। मैं MBBS कर रही हूँ बच्ची नहीं हूँ ठीक है आये चलिए तो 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 मैं म्यूजिक परसंद नहीं है क्या बात नहीं करोगे क्या हूं कि बाहर देखो हम दोनों की प्यार को देखकर आस्मान भी कितना खुछ हो गया है कुछ तो बताओ तुम्हें क्या पसंद है मनु तुमने क्या रसाइड किया है बात नहीं करना चाहते हो ठीक है तो गाड़ी रोको मैं क्या के रही हो समझ में नहीं आ रहा मैंने कहा गाड़ी रोको मैडम बैठो मैडम बारिश हो रही है बैठो आओ न मैडम मैडम आईए पहले तुम कहो कि मुझसे प्यार करते हो अरे आओ न मैडम कहो कि प्यार करते हो अरे बारिश हो रही है मैडम आओ न मैडम आओ न मैडम चलते हैं पहले कहो कि मुझसे प्यार करते हो तभी मैं गाड़ी के अंदर आऊंगी मैडम चलो न मैडम एक बार कह दिय प्याना नहीं आउंगी आई लवी गोत अभी आउंगी कि खुद को क्या समझती है दुनिया देखिए तुने प्यार करना इतना आसान नहीं है मौतरमा बड़े बड़े तुफानों का सामना करना पड़ता है क्या समझती हो मेरे दिल में प्यार नहीं है मेरे दिल में भी प्य ए तीपा, तुम अभी नादान हो, दुनिया के तौर तरीके अलग हैं, मेरी महीने भरके तमखाद से तुमारा एक दिन का खर्चा भी पूरा ने होगा, बात करती है, चलो ये क्या है, तुम तो पूरी भी गई हो, ठीक है, पहले जाकर चेंज कर लो, ठीक है, दीदी तुम का जा रही हो, मैं अपनी सहेली के घर जा रही हूँ, ठीक है चले क्या घर से लेकर यहां तक, मैंने जो कुछ तुम से कहा, तुम सिर्फ हाहूं हाहूं करते आये हो, कोई जवाब ही नहीं दिया, कुछ कहो न मनू मैडम, मुझे आपसे एक बात करनी है, पर समझ में नहीं आता कैसे करूँ मुझसे कैसी जिजग मनू, कहो न मैं आपसे प्यार करता हूँ, मुझे से शादी करेंगी शौक लगा न, सिर्फ एक ही बार ये बात कही तो आपको शौक लग गया न, मैडम और आपकी बेहन, मुझसे प्यार करो, मुझसे शादी करो, कहके के रोज मुझे शौक देती है प्यार से बातों से समझाया, मार के भी समझाया, लेकिन उसकी समझ में नहीं आ रहा है आपकी बहन बोरी नहीं है मेडम, वो अच्छी लड़की है, बहुत अच्छी है, मैं जहां कहूं आने को तयार हो जाएगी, इसका मतलब जो मन में आएगा वो करेगी, जब मैं नौकरी के लिए भटक रहा था, तो आपके पिताजी ने नौकरी दी, मुझे बच्चे जैसा सम समाज आज भी वहीं है, गरीब गरीब है और अमीर अमीर है मेडम, भले हम लोग कितने भी ब्रावड माइंडेट हो, फिर भी ये उच नीच की चिंगारी ठंडी राक के अंदर दवी रहती है, मेडम, ये सब मैंने उस पागल को समझाया, पर वो समझने को तयार ही नहीं है आप समझदार हैं, अकल मंद भी है, इसलिए मैं आप से कह रहा हूँ, मैं फ्रेंट सीट पे बैठने वाला एक ड्राइवर हूँ, और आप बैक सीट पे बैठने वाली मालिक, मैं जानता हूँ कि आप ये सब समझ सकती हैं, इससे ज्यादा और मैं आप से क्या कह सकता हूँ इसमें दीपा की कोई गलती नहीं है मनू, तुम्हें देखते ही किसी भी लड़की को पहली नजर में ही प्यार हो जाएगा, और इसमें तुम्हारे भी कोई गलती नहीं है, समझदार लोग भी कभी कभार बहुत बढ़ी गलती कर बैठते हैं, दीपा तो भी बच्ची है, बे बात करूंगी तब तक जड़ा बरदाश्ट कर लो मैडम आप पता नहीं किस काम से बाहर लाई थी अपने कहाने सुना कर मैंने आपका मूड खराब कर दिया सॉरी मैडम अरे ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंग को बर्डे पार्टी में इन्वाइट करने के लिए आई थी फोन किया तो नौट रिचेबल है लगता है कवरेज एरिया से बाहर है किसका बर्डे मैडम तुम्हें नहीं पता है क्या अरे यार तुम्हारी छोटी लड़की नजर नहीं आ रही है अरे पहला विश तो उसी ने किया है यह प्रिप्रेशन यह अर्रेंजमेंट्स सब उसी का है बारिश में भीगने की वज़े से बुखार आ गया है इसलिए वो अपने कमरे में है उसे बुलाओं अरे ने रहने दो यार यहां इतने लोग जमा हुए है उसके बावजुद माहुल कितना शांत है अगर वो यहां आगे और उसने मुझे देख लिया तो पू आपकी बड़ी लड़की भी software engineer है मुझे लगता है दोनों की जोड़ी अच्छी रहेगी तो आपका क्या ख्याल है मुझे भी कुछ हैसा ही लग रहा है एक मिनिट कोशल लिया हां एक मिनिट सुभू यह ज़रा दीपा को देदी मैं यह सब काम करने नहीं आया यहां अब ज आतों से मुझे केक नहीं खिलाओगे अरे तुम मांगो और मैं ना तो इसमें मेरी बेज़दी हुई ना सुनो मनो इलेक्ट्रिक पोल की तरह खड़े रहने से काम नहीं चलेगा फंक्शन में भाग दौड करो चलो येलो गोली ले जाओ और दीपा को खिला दो अरे लो ना आप जो करेंगे वही सही है डाड़ी टेबलेट खालो क्यों तमाशा कर रही हो पागल हो गई हो क्या वही होना बागी है कहा न दवाई खाओ मनु मैं यह खा लूँगी तो मैं जल्दी ठीक हो जाओंगी मुझे कोई ऐसी दवाला कर दो जिसे खाकर मैं कभी न उठूँ दूँगा न कान के नीचेक कल का तुम्हारा थपड मैं अब तक फील कर रही हूं मनु तुमने कल किस हाग से मुझे मारा अगर तुम्हें मुझे से प्यार नहीं होता तो तुम मुझे पर हाथ नहीं उठा थे तुम्हारे दिल में भी प्यार है लेकिन तुम बता नहीं रहे हो मैं तुम्हारे बगेर एक पल भी नहीं जी सकती मनु तुमने कहा था ना कि इस दुनिया को तुम चानती हो क्या नहीं जानती लेकिन तुम्हारे बगेर मुझसे नहीं जिया जाएगा मुझे डर लग रहा है मनु जई ले ले लेखशाउ ले लेखशाउ है मुझसे जिए लिस दुम्हारे लेखशाना खल से इछ है कोुम ऑल स्षटे दुम और लो गा बाहाई टुम्हारां ठर वे ले ले रवे है जे लेखशाबक पहा है पलग छपकते, कई महीने गुजर गए, मैं किस से प्यार करता हूँ, मेरी समझ में नहीं आ रहा था, उसकी चाहत ने मुझे बदल के रख दिया क्या हुआ? लेकिन भीतर ही भीतर, मुझे डर भी लग रहा था, इसलिए नहीं कि उसका दिल टूच आएगा, बल्कि ये सोचकर कि कितनों का दिल दुखाना पड़ेगा क्या हुआ मनू? क्या बात है मनू? लगता है हम गलत राश्ते पर जा रहे हैं ऐसा क्यूं कह रहे हूँ? हलो, पहले खुल कर समझाओ मुझे, यहां पर कोई शूटिंग चल रही थी क्या? किस सीन में तुम्हे मुझे किस करना है और मेरा हाथ पकड़ कर मुझे पागल, मैं हाथ पकड़ने के बारे में नहीं सोच रहा, आज चोड़ाने के बारे में सोच रहा हूँ, तुम्हारे पिताजी यह रिष्टा मालेंगे? तो कोट मारज, उसके बाद मॉम डाड एक ड्राइवर को दामाद बना कर एक्सेप्ट कर लेंगे, ठाबलम कहा है? तुम थोड़ा सीरियस होके नहीं सोच सकती हो, शादी करना कोई बड़ी बात नहीं है मेडम, पर शादी के बाद बहुत सारे खर्चे भी होते हैं, घर चलाना पड़ता है, उसके लिए पैसे कहां से आएंगे? ए, मैं तो बूली गई, एक मिनिट हाँ, ये लो, ये क्या है मेडम? जाकेट है, अरे मैं अंधा नहीं हो, पर किस लिए? पहनने के लिए, बहुत अच्छे लगोगे, ठीक है लाओ, घर जाके पहन लोगा, आओ, कौन सा घर? नहीं अभी पहनो, अरे ये सड़क है मेडम, न हाँ फस गया मैं भी, बड़ी जित्ती है, ये लो, सिंदगी भर तुम मुझे बिलकुल इस खिलोने की ही तरह प्यार करते रहना, मुझे सिर्फ तुम्हारा प्यार, तुम्हारा साथ चाहिए, और कुछ नहीं मनु भईया ली कि घशा दिया, तुम्हारा फेस खना द लने के अःकित्स साथ चल, जब भईया वह थे, बात है लीन, भईया, वह है चपरी गोड़ा, तेरे भाई कितनी हिंम्मत बढ़ गई, वो बिल्डिंग कॉंट्रक्तर के मडर बारे में सोच रहा है, इसे आने तो य यहीं काट के फेग दूना है पकड़ उसे जिनका भाई और बेटा मवाली होता है उनका यही हाल होता है उधर देखो भाई क्या भया कितना महंगा दे रहे हो पकड़ उसे क्यों बे मैं समझ रहा था कि तू डर के भाग रहा है लेकिन तू तो खिलाड़ी निकला कौन है बे तो तेरी इतनी आउकात हमसे पंगा लेगा आखे नीचे गर बे आखे नीचे गर बे बड़ा हिम्मत वाला है तू मौत का डर नहीं है न तुझे अरे यह चमया के वज़े से इसमें हिम्मत आ गई है अबे तेरी तो मा कहती है आँख जुकाने से पहले सामने वाले के आउकात देख लेना क्योंकि आँख बंद होने तक उसे मेंटेन करना पड़ेगा न गुरू कोई भी सडक्चाप मुझे आखे जुकाने के लिए कहेगा तो मैं मान लूगा क्या मा का दूद्ती आए तो एक एक करके सामने आओ हिम्मत है तो आजा ए जारे ना मर्द हो तो सब साथ में आजाओ जाओ सालो जाओ जाओ COई तो मैं ग्हाच जाओ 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 कि अबने बाँ! कि अबने कि अबने कि अबने ती बाँ! बाँ! हुआ!!! मनु अव करूछ रहू कर्फ। मनु दिर्चा हुआ ? मनु वाथे नेक्स्ट ? मनु ? आ कर दो अई आ कर दो? आ कर दो भाओ? यू आ कर दो? इन पौटनलहो है आ कर दो आई कर दो सौमियां की शादी में आने की वज़े से तुम लोग यहां की रोटी तोड रहे हो ए तुमारी हरकतों की वज़े से तुमारे घरवाले सर नहीं उठा पा रहे है ऐसा क्या हो गया मनो मुझसे सवाल मत करो हर गुंड़ा अख्री में सडक पर कुत्ते की मौत मरता है ए छोड़ तो दो ये गंदी हरकतें महार आके बदल जाओगे सुधर जाओगे क्या यह वादा करते हो तो तुमारी बेल का इंतिसाम कर दूँगा मैं मनो तु क्यों अपना दिमाग खराब कर रहा है तू हमारे लिए दूसरों के आगे हाथ पर क्यों जोड़ेगा हमारी बेल करवाकर हमें बाहर निकलवाने वाले हमारे पास बहुत सारे लोग है अब हम फुल प्रफेशनल बन गाए यार तूने अभी कहा था बदल जाओगे क्या तू ठीक है बदल जाते हैं हम लोग लेकिन मानेगा कौन बता जाने अन जाने हम लोग एक शेर पे चड़ चुके हैं अगर उतर गया तो हमेरी जान लेलेगा वो तू जान यार मनू भगवान के लिए दुबारा यहां मत आना कभी हमारी वेजर से तेरी बदनामियों यह हम नहीं चाते तुझा अपने लाइफ जी यार यहां से बाहर निकलने कमाद अगर हमें रोटी की तंगी हुई तो तेरे पास आजाएंगे यार मनू तू अगर काम दिलवाएगा तो इतनी एनरजी काफी है क्या एप तुम लोग पागल हो गए हो क्या मैं जा रहा हूँ सर मुझे आपसे कुछ बात करनी है क्या बात है सर मेरे चार दोस्त हैं बहुत अच्छे लड़के है पर पुलिस ने गलास फैमी में गुढ़ना समझ कर एक मडर केस में अंदर कर दिया है ऐसे तो आगे चलकर वो सच में गुढ़ने बन जाएंगे उनकी बेल हो जाती तो य क्या वात है सर क्या हुआ पता नहीं क्यूं सीने में दर्द हो रहा है चलो हम लोग ज़रा हॉस्पिटल जाकर आते हैं कम ठीक है सर वहां से इंडस वेस्ट साइड हॉस्पिटल कए मुझे बस इतना याद है आगे क्या हुआ मुझे कुछ याद नहीं आइसी मिस्टर नायक या इसे सिर्फ इतना ही याद है आगे क्या हुआ इसे कुछ याद नहीं शाद वहीं पर इसके साथ कोई अन्होनी गटना गटी होगी मतलब इसके सर पर कहीं चोट नहीं है फिर भी इसके साथ कुछ न कुछ क्राइम तो जरूर हुआ है आपके लड़के की उस केस में कोई इंबॉल्मेंट नहीं थीक हो रहा है उसे यहां से शायद एक दो दिन के अंदर डिश्चार्ज भी कर दिया चाहिए हॉस्पिटल, दीपा, डॉक्टर सुरेश और वो चारो लड़के हैं फिर सोम भाई इन सबका आपस में कोई लिंक ही नहीं है अगर मैं दीपा से जाकर मिलू तो हो सकता है इसका कोई जवाब मिल रहा है मनू, ठीक हो रहा है, ओ गॉड़, कहा है, कैसा है वो वो हमारे कस्टडी में है उसके उपर मडर किसका चार्ज लगा है उसने हमें अपनी सारी कहानी बता दिया है तुम उसे प्यार करती हो ना लेकिन उसकी ये हालात कैसे हुई ये नहीं बता पाया इसलिए मैं तुम्हार ठीक था सर, फिर ये सब कैसे हो गया, कुछ पता नहीं सर, मैंने और मेरे डाडी ने उसका हिलाज भी करवाया, लेकिन कोई फाइदा नहीं हुआ, नब्स वीक होने की वज़े से शायद ऐसा हुआ, मैं भी एक मेरिकल स्टूडेंट ही हूँ, उसे किसी भी तरह मुझे ठीक करना है, इसलिए इस पारे में स्टाडी कर रही हूँ, because I love him, and he can't be a criminal, but अभी जल्दी ही तुमने सुना होगा, कि बाबु का मड़र हो गया है, जिसकी वज़े से हम भी जराब कन्फ्यूजन में है, बाबु मतलब MLA सोम जी का चोटा भाई ना, उसका मुझे हमारे मेरिकल क फोटो दिखाओ जरा, यह है क्या, हंड्रेट परसन यही है, उस दिर उनका बिहेवियर देखकर मुझे थोड़ा आजीव लगा था, कॉलेज में बॉड़ी मिलने के बाद, हुन इन ही लोगों ने किया है, मुझे कन्फर्म हो गया, यह चारो इस वक्त कहीं चुपके हुए अगर कहीं दिख जाया, तो हमें तुरंत इंफॉर्म करना, क्या मैं मनु से एक बार मिल सती है, अभी तो मुश्किल है, अच्छा तुम्हें तो इंडर्स वेस्ट साइड होस्पिडल का पता होगा ना, जी हां सर, वो हमारे फामली डॉक्टर सूरेश एंकल जी का है, क्यों क्यों जनाब, उसने मूँ खोला क्या, नहीं सर, उससे हमें कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिली, लेकिन उसी कॉलेज में पढ़ने वाली एक लड़की ने आपके भाई का खून होते हुए देखा है सर, कहीं वो कच्रापटी ग्रूप तो नहीं, जी हां, वहीं है सर, पुलिस वालों ने बताया है, मेडिकल कॉलिज के किसी लड़की ने देखा है, उन चारों को खोन करते हुए, अब जो भी करना है करो, नत, सडक चाप चिलरों से डील करना भारी पड़ गया, क्या हुआ सेटी, क्या बात है, एक लड़की ने बाबू का मडर होते वे देख लिया था, मैंने तुम्हें पहले ही समझाया था, वो लड़के इसलम के लड़के हैं, कहीं भी फंस जाएंगे, अरे आखिर इस बाबू ने ऐसा क्या किया था, कि तुमने उसे मरवा दिया, वो तो तो तुम्हारे साथ बहुत अच्छा था, शटी, शटी, क्या कर रहा है, यह कोई बहुत बड़ा घाव नहीं है मामू, थोड़े वक्त में सुख जाएगा, लेकिन जो अंदर यहां जख्म हुआ है, वो कभी नहीं सुखेगा मामू, वो बाबू मेरी कुरसी पर बैठना चाहता था, मैं उसे कुरसी पर बैठा देता, वो आरे स्रवी कपका उसे ल चालेता था, लेकिन मैं खुद उसे इस दुनिया से उठाने के लिए तैयार हो गया, तो सोचो मामू, कि यह काम मैंने कितनी मजबूरी में किया होगा मामू, मैं बहुत मजबूर था मामू, मैं उसे बहुत बांता था, लेकिन उसने क्या क्या, उसने मेरी बीवी को ही अपना बना लिया था, आज मेरी बीवी मेरे पास होते वे भी मेरी नहीं है, मुझे उससे नफरत होती है मामू, कैसी विडमना है, यह शिट्टी इस फिल्ड का किंग है, लेकिन घर में, सो महाई को पता चला थो, इस शिट्टी को सो दो सो लोग भी नहीं हिला सकते, तो वो मेरा क्या बिगाड लेगा, स्वामी को फोन लगाओ मामू, लगाओ, स्वामी, जिस मेडिकल कॉलेज में तुम बाबू को टपकाने के लिए गये थे, वहाँ तुमें किसी लड़की ने देख लिया है, और पुलिस को पता भी दिया है, देखो मेरा नम नहीं आना चाहिए, आपका नाम कहीं नहीं आएगा भाई, हम सब समाल लेंगे, फिकर मत क रही है, हाँ, हो सकता है, कल वो गवाई भी दे दे, अच्छा, तो फिर, देखो एक ही गवाई जिन्दा है, किसी भी तरह हिम्मत करके फील में उतर तो चुके ही है, अगर उस गवाई को उड़ा देंगे ना, तो चैन की जिन्दगी जी सकते हैं, यार स्वामी, वो लड़ काओ, लड़की में फर्क नजर नहीं आता, अरे, लड़कियों को मारना हमें शोभा नहीं देता यार, तू सिधी बात करने, यार, मारेगा की नहीं मारेगा, मैं किसी लड़की को नहीं मार सकता, ठीक है, तो पर तेरे काम जय कर लेगा, जय, सुन ना, यह, भू़ लड़क अरे वो बात नहीं है यार तो कल तेरी वाली आ रही है अगर दारू मिल जाए तो वो अठारा साल की हो गई यार कितनी जल्दी वक्त गुज़र गया कल यह लोग क्या करते हैं पहले वो देखते हैं उसके बाद मंदिर मिले जाके मंगल सुतर पहना कर सीधे गोवा कटिकर कर फिर किसी को नहीं मिलने वाला शेटी करेगा यह सोच कर हमें चुपने ही रहना है वो लड़के जहां भी मिले काटके फेक डालो मैं बेल कोटे साया हूं नाम शिवशान्त साहिब वो सुदर्शन सहाब ने हमें हाँ भेजा है ओ सुदर्शन ने तुमें भेजा है हमारे बा इस बात को लेकर मैं बहुत कोट के चक्तर नहीं लगा पाऊंगा सर मुझसे यह सब नहीं हो पाएगा सर देखो तुम्हें या तो पुली स्टेशन जाना चाहिए या फिर कोट में जाना चाहिए वहां जाने के बज़ाए तुम मेरे पास क्यों आए हो मैं एक डॉक्टर यह सब की फिकर मत करें चुना लुज्टर हुम पैसे के लिए इंसानों में में सब कुछ बता दिया यह थीक़् पेशन कोण तो यह पेशिंट है मुझो खोलो उस दिन सुदर्शन उसकी बच्ची के बच्ची के बच्च लेवे बहुत उदास था मैं क्या करूं सुरेश बड़ी वाली शादी के लिए राजी है इसके लिए खुशिया मनाओ या छोटी वाली ऐसा कर रही है सोच कर दुखी हो जाओ क्या कह रहे हो तुम तुम्हारा मतलब क्या ये बताओ अनुशादी के लिए राजी हो गई है ये बताने के लिए मैं डिपा के कमरे में गया आफ्टर ओल वो एक ट्राइवर है वो मेरी बेटी से प्यार करता है मेरे इज़द क्या रह जाएगी कुछ नहीं दो-चार लड़कों को भिजवा कर उसकी अकल ठिकाने लगवा देते ना नहीं सुरेश हम उसका कुछ नहीं बिगाड सकते है है ये गुंडो का भी बाप लग रहा है चलो भागो यहां से भागो वो बहुत सारे गुंडो पर भी भारी पड़ता है हमें कोई और रास्ता ढुणना पड़ेगा रास्ते चाहिए वो तो बेशुमार है एक काम करो उसे मेरे हॉस्पिटल में ले आना आप तुम्हें कुछ भी आए नहीं रहेगा ये हुआ था यू आरे डॉक्टर तुम्हारा फर्ज है मरीज को बचाना सब कुछ है लेकिन कर्म अच्छे नहीं है अच्छे इंसान को भी पागल बना देते हो इसलिए अच्छे कौन है और बुरे कौन है पता नहीं चलता वी आर सौरी यहां तो सेकड़ों ललकिया है यार वैसे तो मैं उस लड़की के चेरा ही भूल चुका हूँ यार अब तो उससे पूछना पड़ेगा पहचानती हो क्या अरे जब अच्छे दिने तो क्यों लड़की के पीछे पड़े हुए हो अरे वो लड़की हमें यहां नहीं मिलेगी यार हमें यहांसे चलना चाहिए एक दो मैना कहीं छुपके रहेंगा तो सब ठीक हो जाएगा सर मैं दीपा हाँ बोलो चिन लड़को ने खून किया था वो हमारे कॉलेज में ही है सर लगता है किसी को ढून रहे है ठीक है मैं अभी पहुंच रहा हूं देख मेरे मना करने के बाद भी वह फोन कर रही है कहा हो तुम आ खर तुम चाहते क्या हो मैं कपसे तुम्हारा इंतजार कर रही हूं आ रहा हूं थोड़ा रुख बस पहुंची रहा हूं मेरी बात तो मानते यहीने इन पर नजर रख रही होने दीपा वो लड़क भी वहीं पहाना जी हां सर वो लोग यहीं पर हैं ओके दीपा तुम्हारे लिए एक सब्प्राइज है क्या है सर वन सेकेंड लो बात कर लो हलो ओ माई गोड तुम कैसे हो मानू प्लीज कुछ बोलो मुझे तुम से बहुत बात है करनी है मैं कितनी बार तुम्हारे घर गई थी पता है तुमने मुझे पहचाना ही नहीं मानू आए मिस्स यो लॉट मानू अरे वो कहीं नेजर आई क्या नहीं यार अभी तक तो नहीं दिखी तुम्हारी याद में मैं हमेशा अपने हाथों में महनी लगाती हूं उस तुम्हें दिखाना है मनू तुम चल्दी से आजाओ मैं तुम्हारा इंतजार कर रही हूं मनू और फोन पे बात कर रही है रेट कालर की चूड़ीदार पैनि ये वही लड़्की है ना अरे वह मुझे मालूम नहीं क्याओ वेडू किसी बनाने की कोशिश कर रहा है मेरे यहाई दिखी ये ये चल रहे चल जाए ये चल चल जाए चल जाए फ़िए ने रूप मुझे नहीं लगता कि ये अलोग उसे जिंदा छोड़ेंगे तु यह रूप मैं आतो हुआ जा पर सम्हाल के यहां थोड़ा वानू पुर। खर्पा सुनो नाडी तेच चला बोव इट फास्त गो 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 जाजेशु अरे ये वही लोग है इने, जिद्दा में चोड़ना हुआ हुआ हुआ, हुआ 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 हुआ! घीज्टे हुआ हुआet एकी Canemlor झाल वो लाई लाई से जहाई नहाई होोोोोोो लग लगत मैंजः जहाई लगा ले वाई एए! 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 एė! एए! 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 एए जो ओ एए! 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 ाीपा! एए! एंऊ! ए해! एए! लेली शे जो. धी पा, दी पा, आके फोलो दिपा, दिपा, मैं हूँ, मानू, दैडी, आप किसी और को पागल बनाना चाहते थी, देखो, आज आपकी बेटी ही पागल हो गई, मनू, तुने उस दिन कहा था, कि सारी लकिरे कही न कही आकर जुड़ती हैं, उस वक्त में उस बात को समझ नहीं पाई थी, कि वो कलाकार कौन है,